हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप यूपी scholarship का registration कैसे करेंगे, उसके फॉर्म को किस टाइप से आप फिल करेंगे और इस सारे प्रोसेस को आपको हम स्टेप वाइज स्टेप बताते चलेंगे। तो आपको हम यहाँ बता देते हैं कि हमें जो कर रहे हैं नाइन्थ का registration कर रहे हैं और इसके सारे स्टेप को हम आपको बताने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप क्या करना है, यहाँ पे ये जो वेबसाइट है यूपी scholarship, यानी इसकी आप वेबसाइट को ओपन कर लेना, इसको हम कमेंट में भी दे देंगे। फिर नीचे आप आएंगे यहाँ पे स्टूडेंट और इसमें registration लिखा हुआ, तो सबसे पहले हमें इसका registration करना होगा क्योंकि अभी ये फ्रेश है, यानी फ़र्स्ट टाइम इसका किया जा रहा है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टूडेंट registration 24-25 का यहाँ पे किया जा रहा है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सभी के लिए है। और यहाँ पे जैसे ओबीसी का इधर है और यहाँ पे माइनॉरिटी कैटेगरी क्या है, तो सबसे पहले जो जिस कैटेगरी का होगा वो यहाँ से चूज करके उसमें आप कर सकते हो। तो सबसे पहले हमें जो करना है यहाँ पे हम दिखा देते हैं। तो ओबीसी वाले का हमें करना है, तो हमने क्या किया यहाँ पे प्री मैट्रिक फ्रेश करेंगे नाइन्थ के लिए। तो यहाँ से हम क्या करते हैं ओबीसी में आके और प्री मैट्रिक फ्रेश पे आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे इसको आप क्लिक करेंगे तो एक आपके सामने इस तरह registration का पेज ओपन होगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना होगा, छोटा से फॉर्म फिल करना होगा। यहाँ पे आप जिस भी ज़िले में आपका स्कूल या आपका कॉलेज है उसको आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से शिक्षण संस्थान को आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ से हमने जो भी है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे फिर आप जाति समूह का बता सकते हैं, जैसे अन्य पिछड़ा वर्ग का है तो यहाँ पे आप इसको चूज कर लेंगे। और अगर एस टी एस सी का रहेगा तो उसका भी वहाँ पे दिखाएगा। तो हमने ओबीसी का किया तो अन्य पिछड़ा वर्ग आएगा। और यहाँ पे धर्म हिंदू आप चूज करेंगे और यहाँ पे छात्रा का नाम आप टाइप कर देंगे, जो भी छात्रा का नाम है उसको आप आधार कार्ड से ही मैच करा के फिल करना है यहाँ पे। और यहाँ पे मोबाइल नंबर आप दे देंगे जो भी आपके आधार से लिंक है, और बिना आधार से लिंक वाला भी आप लगा सकते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है। और यहाँ पे आपको हम डेमो के लिए एक पासवर्ड दिखा दे रहे हैं, तो इस टाइप से आपका एक पासवर्ड होना चाहिए जो आप यहाँ से क्रिएट करेंगे। तो यहाँ से आप बनाएंगे और इसमें कंफर्म भी कर लेंगे और ये ओटीपी जो दिखा रहा है उसको करके सबमिट कर देना। फिर यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, इस ओटीपी को आप यहाँ फिल करेंगे और एक कैप्चा फिल करके सबमिट ओटीपी प्रोसीड registration पे क्लिक करेंगे। तो आपका ये सफलतापूर्वक registration हो चुका है और आपको ये दे भी दिया गया है। यहाँ पे आपको registration संख्या मिल जाएगी, इसको आप प्रिंट कर सकते हैं, प्रिंट करके रख लीजिए या और भी इसका आप नोट कर लीजिए जो आपको ये registration संख्या मिली हुई है।
इसको नोट करने के बाद अब हम आते हैं, यहाँ से आप होम पेज पे डायरेक्टली जा सकते हो। और अगर आप होम पेज पे आ गए हैं तो अब यहाँ से हमें क्या करना होगा, फिर से स्टूडेंट पे आएंगे और यहाँ पे हम फ्रेश लॉगिन करेंगे, क्योंकि अभी तो हमने registration किया था। तो registration करने के बाद आप फ्रेश लॉगिन पे करेंगे और यहाँ पे रिन्यूअल लॉगिन होता है जो टेंथ और ट्वेल्थ के लिए होता है। और यहाँ से अभी हम नाइन्थ का कर रहे हैं तो यहाँ पे हमने फ्रेश लॉगिन करेंगे और वहाँ पे फिर जाके आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ से अब registration संख्या आप बताएंगे जो भी आपको मिला हुआ है उसको हम टाइप कर देंगे, मोबाइल नंबर वही टाइप कर देंगे। फिर यहाँ पे जो आपने अभी पासवर्ड बनाया था उसको आप यहाँ पे टाइप करेंगे। इसके बाद एक कैप्चा, फिर सबमिट पे क्लिक कर देंगे। Then इसके बाद ये आपके सामने ये पूरा लॉगिन हो जाएंगे और इस लॉगिन में आप देख सकते हैं कि इतने स्टेप में आपको इसको फिल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे registration स्लिप प्रिंट हो चुकी है, registration हो भी पूर्ण हो चुका है। अब आपको क्या करना है, डिजी लॉकर का सत्यापन करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे click here to DigiLocker verification के लिए आप इसको ओके करना। और अगर यहाँ पे आपको अकाउंट बनाना होगा, अगर नहीं बना है तो फिर भी आपको यहाँ से साइन अप वगैरह करना है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, पहले साइन अप पे ही क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे हम एक आधार नंबर टाइप करेंगे। तो आधार नंबर आप टाइप करने के बाद यहाँ पे ओटीपी आएगा। ओटीपी आप क्या करिए, सबमिट कर दीजिए। सबमिट होने के बाद यहाँ पे आपको दिखाएगा भी कि आप ऑलरेडी रजिस्टर थे डिजी लॉकर में, यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसके बाद आप क्या करिए, यहाँ पे एक पिन क्रिएट कर लीजिए। यहाँ से एक सिक्योरिटी की तरह एक पिन छः अंकों का आप बनाएंगे। तो यहाँ पे आप कुछ भी वन टू थ्री करके दे सकते हैं और अगर आपको नहीं पता है तो यहाँ तो फॉरगेट my pin कर सकते हैं। तो यहाँ से हम एक पिन क्रिएट कर लेते हैं। जैसे आप यहाँ पे पिन को क्रिएट करके डन करेंगे तो यहाँ से ये आपका बन जाएगा। बंद होने के बाद ये आपको दिखाएगा और यहाँ पे आपको क्या करना है, परमिशंस को अलाउ कर देना है। यहाँ पे जो पूछ रहा है तो यहाँ से आपकी वो आधार से पूरी डिटेल्स यहाँ पे ले लेगा, फ़ोटो, नेम, डिटेल, जेंडर इत्यादि सारी डिटेल्स आपके आधार कार्ड से ले लेगा और वेरीफाइड डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे अब आपका आएगा डिजी लॉकर सत्यापन सही हो चुका है, यानी यहाँ तक ये क्रिएट हो चुका है। अब इसके बाद छात्रवृत्ति हेतु आवेदन पत्र भरे, अब इस पर आप क्लिक करेंगे। अब इसके बाद ऊपर पंजीकरण विवरण में आपको कुछ नहीं देना है, वो सारे डिटेल्स ऊपर से ले चुका है। फिर यहाँ पे व्यक्तिगत विवरण में आप आएंगे और यहाँ पे डिटेल्स को आप भरेंगे, जैसे विगत स्कूल का नाम, यानी जो पिछला आप जिस स्कूल से पढ़ चुके हो उसका नाम यहाँ पे बता देना, यानी यहाँ पे उसका नाम टाइप कर देना।
और जो चीज़ें आप टाइप कर रहे हो वो कैपिटल लेटर में ही टाइप होनी चाहिए। और यहाँ पे गत वर्ष परीक्षा फल यानी पिछले वर्ष का जो आपका परीक्षा फल था वो पास था कि प्रमोटेड थे, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे पूर्णांक बता देंगे पिछले साल का, और यहाँ पे पिछले साल का जो भी पूर्णांक रहा हो उस रिजल्ट से देख के आप यहाँ पे बता सकते हो। और जितना अंक प्राप्त किए हैं वो आप टाइप कर देना यहाँ पे। और ये कक्षा जिसमें आप अध्ययनरत है यानी इस टाइम जिसमें जिस क्लास में आप हैं तो नाइन्थ में हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे कक्षा प्रवेश तिथि आप बता देंगे। तो यहाँ पे आप क्या करिए, जिस तिथि से आप प्रवेश लिए हो यानी नाइन्थ में, वो तिथि आप टाइप कर देंगे। नहीं तो आप एक अप्रैल के बाद की कोई डेट आप दे सकते हो, क्योंकि एक अप्रैल से स्टार्ट हो जाता है तो यहाँ से एडमिशन की आप कोई भी डेट दे सकते हो, नहीं तो आप अपने कॉलेज से पता कर लीजिए। और यहाँ पे पंजीकरण क्रमांक अगर आपके पास नहीं है तो आप एन ए टाइप कर देना, यानी not applicable करके। और यहाँ से सेलेक्ट जो भी बोर्ड होगा आप उस बोर्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट आपसे नंबर पूछेगा तो ये भी आप एन ए करके टाइप कर देना। और यहाँ पे ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट का दिनांक एक कोई भी टाइप कर देना इसमें, जिस डेट से मतलब उसके पिछले का कोई डेट आप ले लेना। फिर इसके बाद आपको पिन कोड यहाँ पे टाइप करना है और यहाँ पे ईमेल और यहाँ पे माता का नाम है आप टाइप कर देना। और यहाँ पे सेलेक्ट ईयर कर लेंगे तो जो भी आपका मदर का नेम होगा उसको करने के बाद अब यहाँ पे आएंगे कक्षा एट में उत्तीर्ण वर्ष आप बता देंगे। तो जैसे अभी अगर हम नाइन्थ का कर रहे हैं तो पिछले वर्ष का अगर रहा होगा तो 2024 में ही रहा होगा। और यहाँ पे विद्यालय का नाम आप टाइप कर लेना, जो भी विद्यालय का नाम है आपका एट क्लास का, तो एट में जो स्कूल का नाम है उसको आप यहाँ पे टाइप करेंगे। फिर आ जाएगा बैंक का विवरण, यहाँ पे आप बैंक की डिटेल्स भरेंगे। तो सबसे पहले आपका दिया है बैंक का नाम, तो यहाँ से हम क्या करेंगे बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेंगे। तो आप सेलेक्ट बैंक पे आइए, यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो भी बैंक होगी उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जनपद आप चूज कर लेना किस जनपद में है, और ब्रांच का नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी ब्रांच होगा उसका नाम यहाँ पे मिल जाएगा, आप यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको छात्रा का खाता संख्या यहाँ पे अंकित करना होगा, यानी जो भी बैंक में खाता के अंकित नाम यानी वहाँ पे जिसका भी नाम है उसको आप टाइप करेंगे, आईएफएससी कोड वहाँ पे। फिर यहाँ पे छात्रा का बैंक खाता संख्या यहाँ पे, और फिर यहाँ पे कंफर्म करेंगे, दोबारा डालेंगे और यहाँ पे ओटीपी डाल के यहाँ पे टिक करके सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पे ये चीज़ें आ जाएगा। फिर आप यहाँ से इतनी सफलतापूर्वक की गई है। अब यहाँ पे आप क्या करिए, होम पे आ जाइए फिर से क्लिक करके।
अब नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आवेदन पत्र का संशोधित करें, तभी हम इस पर कुछ भी क्लिक नहीं करेंगे क्योंकि अभी हमने ऊपर से फिल किया है। फिर आप नीचे आना, जैसे जैसे हम बता रहे हैं सेम उसी स्टेप को आप फॉलो करना। नीचे आपको आएगा आय एवं जाति का प्रमाणित हेतु। तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले यहाँ पे आते हैं आय जाति प्रमाणीकृत के लिए। तो यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि इस टाइम जो आय लग रहा है वो आपके माता-पिता या आपके हस्बैंड द्वारा ये आय लगाया जा रहा है। तो आप अपने कॉलेज या स्कूल में सबसे पहले पता कर लीजिए कि किसका आय लग रहा है, तब जाके आप यहाँ पे registration करिए। तो यहाँ पे जहाँ तक हमें पता है कि जो registration में लग रहा है वो माता पिता का लग रहा है। तो यहाँ पे जो भी आपको है उस टाइप से आप यहाँ पे कर लेना, पहले अपने कॉलेज या स्कूल में पूछ लेना, फिर जाके आप यहाँ पे करना। तो यहाँ पे सबसे पहले आपसे पूछेगा आय प्रमाण पत्र आवेदन फॉर्म की संख्या। तो सबसे पहले जो आपका आय प्रमाण पत्र है उसमें ये चीज़ें फिल रहेगी, यानी पहले आप क्या करिए आवेदन का फॉर्म संख्या डाल दीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या डालेंगे, नीचे आएंगे आप यहाँ पे, इसमें आप प्रमाण पत्र का क्रमांक डालेंगे। फिर यहाँ पे कैप्चा फिल करेंगे और गेट डेटा पे जैसे क्लिक करेंगे तो उसका डेटा आपको मिल जाएगा। डेटा मिलने के बाद आप क्या करेंगे, वेरीफाई इनकम डिटेल्स यानी जो सारा डेटा आया हुआ है उसको यहाँ से वेरीफाई करा देंगे। तो यहाँ से हमने क्या किया, उसको वेरीफाई करा दिया। अब आपसे क्या पूछ रहा है, अब जाति प्रमाण पत्र की संख्या यहाँ पे पिछला ये डिस्ट्रिक्ट वाला आय प्रमाण पत्र हो चुका है, अब आपको जाति प्रमाण पत्र का फॉर्म संख्या भरना है। फिर यहाँ पे प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या भरना है और यहाँ पे कैप्चा भर के इसको आप जैसे गेट डेटा पर क्लिक करेंगे यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाएगी, उसको वेरीफाई कर लेना। तो ये कास्ट भी आपका वेरीफाई हो चुका है और ये देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन टिक लग चुका है। अब इसके बाद आपका प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डालें, यानी आपका अब आधार नंबर द्वारा प्रमाणीकरण होगा। तो इस पर आप टिक करेंगे, यहाँ पे छात्रा का नाम और डेट ऑफ बर्थ पहले से ही आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे उसका आधार नंबर आपको टाइप करना होगा और वही आधार नंबर यहाँ पे कंफर्म करना होगा। फिर यहाँ पे इस पर टिक कर देंगे और यहाँ पे कैप्चा डालेंगे, वेरीफाई आधार पे क्लिक कर देंगे। इतनी डिटेल्स होने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका प्रमाणित हेतु आधार नंबर भी सही हो चुका है और आपका एन पी सी आई का सफलतापूर्वक ये भी टिक हो चुका है। अगर आप पे नहीं होता तो आप इस पर क्लिक करके और यहाँ पे एन पी सी आई को भी आप क्लिक करके पूरा कर सकते हैं। तो यहाँ पे हो चुका है। अब इसके बाद आप नीचे आएंगे, आपको अब यहाँ पे हम नीचे दिखा देते हैं। तो जांच हेतु जो ये प्रिंट आवेदन का है, प्रिंट करें, इस पर आप क्लिक करेंगे।
तो यहाँ से हमने क्या किया, इसको जांच हेतु प्रिंट करे पे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो आपको पूरा डिटेल्स मिल जाएगी जो आपने वहाँ पे फिल किया है। तो इसको आप क्या करिए, अपने स्कूल या कॉलेजेस में इसको जाके पहले चेक करवा लीजिए। जो चीज़ें आपको रॉन्ग लगता है या जो आपको कॉलेज द्वारा रॉन्ग बताया गया है उसको क्या करिए, उसको आप आके फिर से दोबारा सुधार कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको चेक कर लिया। अब यही जो चीज़ें आपको रॉन्ग लगी वो आप क्या करेंगे, आवेदन पत्र द्वारा संशोधित करें पे क्लिक करके उसको आप सही कर लेंगे। जैसे आपको यहाँ पे कोई भी चीज़ रॉन्ग लगी तो आप क्या करके वहाँ पे आवेदन पत्र को संशोधित करके आप सही कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारी डिटेल्स फिर से मिल जाएगी और आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जो चीज़ें रॉन्ग है उसको आप फिर से सही करके और फिर आप सबमिट कर दीजिए। तो जो भी चीज़ें सही थी उसको हमने फिर से कैप्चा यहाँ पे फिल किया, टिक किया, सबमिट कर देंगे तो आ जाएंगे फिर से हम अपने पेज पे। और यहाँ पे अब संस्था में जमा है तो आवेदन प्रिंट आपको करना होगा। पहले आपने वो जांच वाला किया, अब यहाँ पे क्या करेंगे, संस्था में जमा हेतु, और यहाँ से जैसे आप कर देंगे तो ये आपका लॉक हो जाएगा और आपका प्रिंट होके निकल जाएगा जो आपको अपने कॉलेजेस या स्कूल्स में जमा करने होंगे। तो यहाँ से फाइनल आपका प्रिंट यही है, जो यही आपको ले जाके अपने सारे डॉक्यूमेंट के साथ आपको ये जमा करना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको आप प्रिंट करके रख लीजिए और निकाल लीजिए और फिर इसके क्या करिए, अपने कॉलेजेस या स्कूल्स में ले जाके आप जमा कर दीजिए। तो ये सारे डिटेल्स हमने आपको यहाँ पे फिल करना बता दिया है, किस टाइप से आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फ्रेश लॉगिन कैसे करेंगे। तो ऐसी वीडियो देखनी है तो हमारे Learn Study चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करना। Thank you. जय हिंद, जय भारत।